मस्कार दोस्तों शुवागत आपका मेरे YouTube चैनल फाइनेंशल विलेज में सबस्क्राइब यूट्वी प्रुडेंशिल लाइफ की एक प्लान है जिसके नाम है ICCI Prudential Immediate Annuity प्लान Immediate Annuity का मतलब होता है यहां पर तुरंत पैंसन जैसे आपने पॉलिशी स्टार्ट की उसके अगले मेने से आपको पैंसन मिलने स्टार्ट हो जाती है तो इस पॉलिशी के बारे में डिटेल से जानेंगे कि हमें यहां पर कितना पैसा जमा करने पर कितनी पैंसन मिलती है उसका maturity calculate करके आपको दिखाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को एक example से सबसे पहले एक example से मान लेते हैं कि जो customer है उसकी उमर 45 साल है और उनकी wife की जो उमर है वो भी 45 साल है यहां पर जो customer है वो invest करता है 50 लाक रुपे single premium में दोस्तो single premium का मतलब होता है जो आपने पैसा है वो एक साथ बरना है एक ही किस्ते में बरना है policy को लेने से पहले और उसके बाद में जो customer है उसको कितनी pension मिलेगी यहां पर कितनी pension उनकी wife को मिलेगी उसके बाद में कितना प कि आपको maturity calculate करके दिखा देंगे यह रहा maturity calculation age जो customer है husband है उसके age 45 single premium 50 लाक रुपे यहां पर इस policy में जमा कर क्या हो policy खरीज सकते हैं उसके बाद में देखे 24,400 रुपे का monthly pension अगले मेने से customer को मिलना start हो जाता है जब तक husband जिवित रहेगा तब तक यह 24,400 रुपे monthly pension उसको मिलेगा आगे देखे 45 से 55 दस साल में total 39,28,000 रुपे का pension उनकी customer को मिला फिर 55 साल में माल लेते हैं कि जो customer उसकी death हो जाती है यहां पर देखिए wife को 55 साल से लेके 55 साल में जैसे husband की death होती है wife को 24,400 रुपे monthly pension मिल हो जाता है तो wife की बात करें तो 65 साल तक 29,28,000 रुपे wife को मिलता है फिर 65 से 75 के बीच में भी same amount मिलता है 55 से 95 साल तक उनको 29,28,000 रुपे 95 से 100 साल तक के बीच में 14,64,000 रुपे यहां पर 100 साल माल लेते हैं कि जो wife है उनकी भी death हो जाती है उसके बाद में जो nominee होता है nominee will get after husband and wife death 50 lakh nominee जो होता है उसको 50 लाग रुपे मिलेंगे यहां पर जो wife है उसकी death होने के बाद में यहां जो customer है उनकी wife की death के बाद में उनकी nominee को मिलेंगे 50 लाग तो यहां पर अगर हम total benefit के बात करें तो 1,61 लाग यह total pension प्राप्त हुई है policy के दोरान में customer को और उसके बाद में plus 50 लाग प्रेमियम जो की nominee को वापस मिला तो total अगर बात करें तो 2,11 लाग रुपे का यहां पर benefit हुआ customer को और जो पैसा उन्होंने दिया था वो पैसा उनको वापस मिल गया उनके nominee को तो यह एक बहुत अच्छी scheme है दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि monthly pension आपको आती र eligibility की इस pension plan को खरीदने के लिए जो customer है उसकी क्या eligibility होने चाहिए क्या उसकी योगिता होने चाहिए चो यहां पर देखते हैं चलिए सबसे पहले बात करेंगे age की तो age जो minimum है वो 45 साल होने चाहिए यानि husband और wife दोनों की उमर 45 या 45 से ज्यादा होने चाहिए उससे कम नहीं हो होने चाहिए अगर ज्यादा की बात करें तो hundred years इसकी maximum है यानि शो शाल तक customer की उमर हो कभी भी इस policy को ले सकता है इस policy को लेनी के लिए दोस्तों Indian citizen होना जरूरी है government employee भी इस policy को ले सकता है retired जो government employee हो गए है वो भी इस policy को ले सकते है private नोकरी जो करते है private employee है वो भी इस policy को खरीच सकते है शोप की पर कोई भी है वो भी इस policy को ले सकता है चाहिए वो business man हो वो भी इस policy को ले सकता है student भी खरीच सकता है housewife हो वो भी इस policy को ले सकती है तो दे आपके पास pen card होना चाहिए आपके पास voter ID card होना चाहिए और एक bank की passbook आपके पास होने चाहिए यह आपके पास अगर ID है और age का criteria आप इसमें fulfill करते हो तो इस policy को आप खरीद सकते हो दोस्तो इस policy को खरीदने के लिए या फिर आप किसी भी प्रकार की detail के लिए आप हमारे न वीडियो देखने के लिए धन्यवाद